हेलो फ्रेंड्स, somya's kitchen में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे बहुत ही बेसिक चीज़ों से बहुत ही टेस्टी cake, जिसके लिए आपको milkmaid वगैरह की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और ना ही ओवन की ज़रूरत है। इसको हम बनाएंगे गैस पर। ये देखिए कितना यमी cake बना है, एकदम बेकरी से भी ज़्यादा टेस्टी cake बन करके तैयार हुआ था। जैसे हम मार्केट से cake लाते हैं ना, बहुत ज़्यादा टेस्टी cake बना था। आप एक बार ज़रूर बना करके देखें। और ये देखिए मेरे विवान को भी बहुत ज़्यादा पसंद आया, एकदम सॉफ्ट क्रीमी बहुत अच्छा cake बन करके तैयार हुआ था। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं cake. इसके लिए मैंने आधा कप दूध लिया है। दूध को एक बाउल में डाल देंगे। अब इसमें डालेंगे वन टीस्पून विनेगर। वन टीस्पून से ज़्यादा ना डालें, नहीं तो एकदम ही दूध फटा-फटा सा हो जाता है। इस तरीके से हल्का सा मिक्स कर देंगे, दो तीन मिनट के लिए रख देंगे। अब इसमें आधा कप पिसी हुई चीनी डालेंगे। जो नॉर्मल चीनी होती है ना, उसी को पीस लेंगे और पीस करके छान लें महीन चलनी से। उसके बाद चीनी को डालें, क्योंकि थोड़ी मोटी चीनी भी रह जाती है, फिर वो दिक्कत करती है। और मैंने ये वन फोर्थ कप मक्खन डाला है, मेल्ट किया हुआ। आप चाहे तो ऑयल भी डाल सकते हैं। अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे करीब थर्टी सेकेंड के लिए। मिक्स करने के बाद करीब पाँच से दस मिनट के लिए छोड़ देंगे, जिससे कि चीनी अच्छी तरीके से गल जाएगी। तब तक कढ़ाई को रखेंगे गरम करने के लिए। तो मैंने ये एक बड़ी साइज की कढ़ाई ली, आपके पास बड़ा भगोना हो, कुकर हो, उसको ले सकते हैं। और बिल्कुल जो स्लो वाली गैस होती है ना, उस पर रखेंगे और उसके ऊपर छलनी रखेंगे। जैसे मैंने रिंग रखी है, उसके ऊपर एक छलनी रखी है, कुकर में आती है तो कुकर की छलनी सभी के पास होती है ज़्यादातर, वो रख दें और गैस को एकदम स्लो कर दें। और टिन को आप चेक कर लें कि उस कढ़ाई में आ रहा है कि नहीं आ रहा आराम से। और इस तरीके से कढ़ाई को गर्म करने के लिए रख देंगे बिल्कुल स्लो हीट पर, और एयर कहीं से भी बाहर नहीं निकलनी चाहिए। अब टिन को तैयार कर लेते हैं जिस टिन में हमें cake को बनाना है। आपके पास अगर एल्युमिनियम टिन नहीं है तो आप स्टील वाले टिन में भी बना सकते हैं, या जो बोरोसिल वगैरह के कांच के बॉल आते हैं ना, उसमें भी बना सकते हैं। लेकिन फ्लैट होना चाहिए, मतलब वो चीज़ नीचे से भी फ्लैट, एक बराबर का cake का टिन होना चाहिए। अब मैं इसके ऊपर बटर पेपर लगा ले रही हूँ। इको बेक पेपर आता है, इस पे ऑयल या मक्खन लगाने की जरूरत नहीं पड़ती। आप चाहे तो सिंपल बटर पेपर भी लगा सकते हैं, उस पर हल्का सा मक्खन को ग्रीस कर दें। इस तरीके से नाप करके कट कर लिया है, आप देख सकते हैं बिल्कुल बराबर का बटर पेपर कटा है। अगर आपका cake साइड से थोड़ा सा कड़क हो जाता है, टाइट हो जाता है, तो इस तरीके से बटर पेपर को लगा दें। अब एक छलनी लेंगे, उसमें एक कप मैदा डालेंगे, बिल्कुल नॉर्मल मैदा है, उसमें कुछ डाला नहीं हुआ। Two tablespoon cocoa powder डालेंगे, जो भी आपके पास कोको पाउडर हो वो डाल सकते हैं इस तरीके से। अब इसमें डालेंगे two tablespoon milk powder. बहुत ही अच्छा टेस्टी cake बनता है, रिच cake बनता है। और ये मैंने नेस्ले का डेयरी वाइटनर यूज़ किया है। वन टीस्पून लेबल करके बेकिंग पाउडर डालेंगे और वन फोर टी स्पून लेबल करके ही खाने वाला सोडा डालेंगे। अब सभी चीज़ों को जो बाउल में मक्खन और चीनी का मिक्सचर था ना, उसी में छान लेंगे इस मिक्सचर को अच्छी तरीके से, जिससे कि जो भी लम्स वगैरह होते हैं ना, वो हट जाते हैं। कोको पाउडर में भी काफ़ी लम्स होते हैं और मैदा में भी कभी-कभी कुछ दाने वाने होते हैं ना, वो सब निकल जाते हैं। अच्छी तरीके से मैदा और जो दूध का मिक्सचर है उसको मिक्स कर लेंगे। आप देख सकते हैं काफ़ी टाइट है। अभी इसमें टू टेबल स्पून दूध डालेंगे। दूध वगैरह सभी चीज़ें नॉर्मल टेम्परेचर पर होनी चाहिए जब भी बेकिंग करते हैं हम। और ये देखिए मैंने इसको ग्राम में नहीं नापा है, इसको कप से नाप करके बना रही हूँ। अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे, बहुत ज़्यादा ओवर मिक्स नहीं करना है, बस हल्के से जैसे मिक्स होता जाए ना उसी तरीके से मिक्स करना है। अब देख सकते हैं आप एक टेबल स्पून और दूध डाला है। अब मैं स्पैचुला से चारों तरफ से पूरा जो बैटर है उसको बराबर कर लूँगी, मिक्स कर लूँगी। कभी कभी क्या होता है तली में नीचे में मैदा सूखी रह जाती है या बटर रह जाता है, तो इस तरीके से पूरे मिक्सचर को स्पैचुला से मिक्स कर लेते हैं ना तो बहुत अच्छा मिक्स हो जाता है। अभी थोड़ा सा मुझे थिक लग रहा था तो मैंने इसमें हाफ टेबल स्पून दूध और डाला है। और ये देखिए इस तरीके की कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। और करीब आठ दस मिनट हो चुके हैं, कढ़ाई भी गर्म हो चुकी है। अब जो बैटर है उसको मैंने टिन में डाल दिया है, cake मोल्ड में डाल दिया। ये देखिए बिल्कुल रिबन जैसी कंसिस्टेंसी है, मतलब थोड़ा थिक भी है, पतला नहीं है, बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है और बहुत ज़्यादा थिक भी नहीं करना है। अगर ज़्यादा थिक होगा तो ऊपर से फट जाएगा, अगर ज़्यादा पतला होगा तो एकदम अंदर से बीच में से कच्चा रह जाएगा और फूलेगा नहीं अच्छी तरीके से, कच्चा कच्चा लगेगा। तो इस तरीके से कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। करीब 45 मिनट हो गए थे, उसके बाद मैंने इसको चेक किया, हल्का सा cake लगा हुआ आ रहा था तो मैंने 10 मिनट के लिए और रख दिया। उसके बाद ये cake बन करके तैयार हो गया था।
कढ़ाई में cake बेक करने में करीब 55 मिनट लगे। अगर ओवन में कर रहे हैं तो आपको 40 से 45 मिनट लगेंगे और जब cake बेक हो जाता है तब कढ़ाई में से निकाल करके ठंडा कर लेंगे।
cake को कढ़ाई में से बाहर निकाल करके रखेंगे ठंडा करने के लिए। करीब दो तीन घंटे लग जाते हैं cake को ठंडा होने में। और मैंने तो रात को ये cake बना करके रखा था और सुबह icing की थी, तो 10-12 घंटे में बहुत ही अच्छी तरीके से cake बन गया। आप देख सकते हैं बहुत ही सॉफ्ट बना है। अभी मैंने इसको निकाला नहीं, ऐसे ही रखा रहने दिया। अब icing करेंगे। icing करने के लिए मैं चॉकलेट icing कर रही हूँ। तो चॉकलेट icing करने के लिए चॉकलेट को डबल बॉयलर पे मेल्ट कर रही हूँ। आप चाहे तो ओवन में भी, माइक्रोवेव में भी मेल्ट कर सकते हैं थर्टी थर्टी सेकेंड करके। और ये ली है मैंने one cup whipped cream. Whipped cream को निकाल करके फ्रिज में रख दें और उसके बाद जब थोड़ी सी मेल्ट हो जाए तब उसके बाद विस्क करें, मतलब फेंटें उसको। और ये देखिए बहुत ही जल्दी फिट जाती। क्रीम ठंडी होनी चाहिए लेकिन गर्म नहीं होनी चाहिए, मतलब ऐसा नहीं हो कि रूम टेम्परेचर पर आ जाए क्रीम। अगर थोड़ी सी गर्म हो गई है क्रीम तो नीचे एक बाउल में थोड़ी सी बर्फ़ और थोड़ा पानी डाल करके उस पर क्रीम वाले बाउल को रख करके फिर फेंटें। ये देखिए क्रीम हल्की सी फिट गई है। चॉकलेट मेल्ट हो चुकी है। चॉकलेट में मैंने हाफ टेबल स्पून दूध डाला है, जिससे कि जब क्रीम थोड़ी सी ठंडी होती है ना, उसमें अगर हम गरम-गरम चॉकलेट डालते हैं तो वो थोड़ी सी जमनी शुरू हो जाती है तुरंत की तुरंत और थोड़े-थोड़े दाने आ जाते हैं। एकदम क्रीमी टेक्सचर देने के लिए हल्का सा दूध डाल दें, क्योंकि क्रीम हर समय हर एक के पास नहीं होती है।
तो थोड़ा सा दूध डाल देंगे ना तो गिनाश की तरह से बन जाएगा, बिल्कुल भी क्रीम में चॉकलेट के दाने नहीं आएंगे। मैंने दोबारा से क्रीम को फेंटा है इस तरीके से।
आप चम्मच पे क्रीम को लें तो बिल्कुल भी हिलनी नहीं चाहिए क्रीम, या बाउल को उल्टा कर दें तो भी क्रीम गिरनी नहीं चाहिए।
आधी चॉकलेट डाल दे रही हूँ इस तरीके से और मिक्स कर देंगे। ये देखिए बिल्कुल भी चॉकलेट के दाने हैं, बिल्कुल नहीं पड़े। कितना अच्छा कलर आया है। आपको जितना डार्क करना हो ना कलर, उस हिसाब से चॉकलेट को डाल दें। मुझे बहुत ज़्यादा चॉकलेट नहीं डालनी थी, इसलिए मैंने आधी ही डाली है। और शुगर सिरप बना रही हूँ तो आधा कप पानी में वन टेबल स्पून चीनी डाल करके हल्का सा गर्म कर लेंगे, जिससे कि cake ख़राब नहीं होता है। आप चाहें तो सादा पानी में भी चीनी डाल करके बना सकते हैं। ये देखिए कितना सॉफ्ट cake बन करके तैयार हुआ है और चारों तरफ से एक बराबर से फूला है। अब cake को कट करेंगे तो ऊपर से जो लाइनिंग होती है ना उसको हल्का सा निकाल देंगे, इस तरीके से एक बराबर कर लेंगे। और इसको मैं तीन पार्ट में कट कर रही हूँ। और ये देखिए कितना अच्छा स्पॉन्ज बना है, कितनी अच्छी जाली आई है cake में। बहुत ही टेस्टी cake बन करके तैयार हुआ है। आप एक बार ज़रूर बना करके देखें। अगर आपको मेरी recipe पसंद आती है तो कमेंट ज़रूर करें, आपके कमेंट का मुझे इंतज़ार रहता है। ये देखिए तीसरी लेयर भी कट कर ली है और ये देखिए कितनी अच्छी जाली पड़ी है cake में और बहुत ही सॉफ्ट स्पॉन्ज बन करके तैयार हुआ था। क्रीम को मैंने फ्रिज में रख दिया था, तो क्रीम को दोबारा से हल्का सा फेंटेंगे, उसके बाद एक पाइपिंग बैग में भर लेंगे। पाइपिंग बैग में भर करके icing करने में बहुत ही ज़्यादा आसानी रहती है, इसलिए पाइपिंग बैग में भर रहे हैं। अगर आपके पास पाइपिंग बैग नहीं है तो आप किसी थैली के अंदर भर करके भी इस तरीके से icing कर सकते हैं। और ये देखिए हल्का सा कट करने के बाद एक cake बोर्ड लेंगे। cake बोर्ड के ऊपर हल्की सी क्रीम को लगाएंगे, जिससे कि जो स्पॉन्ज होता है वो चिपक जाता है, थोड़ा सा खिसकता नहीं है cake, नहीं तो कभी-कभी cake बोर्ड पर से cake खिसक करके गिर भी जाता है। तो मैंने जो सबसे ऊपर वाली लेयर थी वो सबसे नीचे लगाई है पहले नंबर पर। और हल्का सा जो शुगर सिरप बनाया था ना वो थोड़ा गर्म था तो मैंने बड़ी प्लेट में कर लिया, जिससे कि जल्दी से ठंडा हो गया। थ्री टू फोर टी स्पून के करीब पानी को इस तरीके से डालेंगे, बिल्कुल थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे और बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है, मतलब शुगर सिरप नहीं डालना है। और इस तरीके से पाइपिंग बैग से क्रीम को लगा देंगे। पाइपिंग बैग से आप देख सकते हैं बहुत ही आसानी रहती है। कभी-कभी जब हम चम्मच से स्पैचुला से क्रीम को लगाते हैं ना तो एक बराबर नहीं होती, कहीं पे ज़्यादा हो जाती है, कहीं पे कम हो जाती है। बहुत ही आसान तरीके से आपको ये cake बनाना सिखा रही हूँ, आप ज़रूर बना करके देखें और कैसा बना आप ज़रूर कमेंट करें। और इंस्टाग्राम पे आप वीडियो फोटोज़ वगैरह डाल सकते हैं, somya's kitchen को टैग करके फोटोज़ वीडियो डाल सकते हैं। ये दूसरी लेयर लगा दी, उसके ऊपर भी थोड़ा पानी डाला, उसके बाद फिर से क्रीम को लगा दिया है स्पैचुला से, पूरे में फैला देंगे क्रीम को। अब जो सबसे नीचे वाली लेयर थी ना उसको सबसे ऊपर रखा है, क्योंकि वो एक बराबर इवन होती है। तो इस तरीके से पानी को लगा दिया। अब जो एक्स्ट्रा पानी वगैरह गिर जाता है ना बोर्ड पे, उसको हटा देंगे और जो क्रीम है उसको सबसे पहले साइड से लगाना स्टार्ट करेंगे। तो मैंने बहुत कम क्रीम लगाई है साइड में, और वैसे भी क्रीम कम लगाई है, मेरे यहाँ क्रीम थोड़ी सी कम पसंद करते हैं, cake स्पॉन्ज को ज़्यादा पसंद करते हैं। तो आप देख सकते हैं क्रीम की क्वांटिटी बहुत कम ली है। आपके यहाँ अगर ज़्यादा पसंद हो तो आप क्वांटिटी थोड़ी सी ज़्यादा लें। जैसे मैंने एक कप लिया है तो आप डेढ़ कप क्रीम को लें इतनी बड़े cake को बनाने के लिए। और जहाँ जहाँ पे थोड़ा लगे कि क्रीम कम लगी है उस पर क्रीम को लगा दें और स्पैचुला से इस तरीके से घुमाते हुए एक बराबर कर लेंगे क्रीम को। बहुत आसान है। और अगर आपको icing नहीं करनी आती है कि हम icing कैसे करें, हमको बिल्कुल आती नहीं है, तो ये cake उन लोगों के लिए है जो बिल्कुल की icing करना नहीं जानते हैं और cake बनाना चाहते हैं। बहुत आसान है, बिल्कुल सिंपल तरीके से icing कर रही हूँ मैं, आप देख सकते हैं। और इसमें फिनिशिंग वगैरह की कोई भी ज़रूरत नहीं है, सब तरफ एक बराबर से कर लेंगे बस इस तरीके से। icing करने के लिए स्पैचुला वगैरह आते हैं या छुरी से कर लें, अगर आपके पास इस तरीके का स्पैचुला नहीं है तो आप छुरी से भी कर सकते हैं। इस तरीके का cake कॉम्ब आता है, मतलब डिज़ाइनिंग के लिए कॉम्ब आते हैं cake के लिए। तो इस तरीके से जो भी डिज़ाइन बनानी है, थोड़ी मोटी वाली जिग जैग बनानी है तो इस तरीके से रखेंगे cake बोर्ड के ऊपर और पूरा इस तरीके से घुमा देंगे। तो ये देखिए अपने आप ही डिज़ाइन बहुत अच्छे से बन जाती है। बाहर की तरफ क्रीम निकल रही है तो हल्की सी इस तरीके से स्पैचुला से बराबर कर देंगे। अब जो ऊपर इवन नहीं हो पाया, एक बराबर नहीं हो पाया है, तो आप बीच में से स्पैचुला को रखें और इस तरीके से घुमाते जाएं और बहुत ही अच्छी डिज़ाइन बन करके तैयार हो जाती है। cake को बिल्कुल चिकना करने की, एक बराबर करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। आप इस तरीके से cake की डिज़ाइन को बनाइए, देखिए कितना अच्छा लग रहा है ना, और बिल्कुल मेहनत नहीं है, बहुत ही आसान तरीके से मैं ये cake को बता रही हूँ। ये मैंने स्टार nozzal लिया है, तो बहुत सारे तरीके के स्टार nozzal आते हैं, पाँच पत्ती वाले, सात पत्ती वाले, ग्यारह पत्ती वाले, तो आपको जो पसंद हो आप वो ले सकते हैं। स्टार nozzal बहुत आसान तरीके से मिल जाता है किसी भी बेकरी शॉप पर।
स्टार nozzal को पाइपिंग बैग में डालेंगे और पाइपिंग बैग में साइड से कट कर लेंगे इस तरीके से आगे से, और nozzal को एकदम फिट कर लेंगे। अब इसमें क्रीम को भरेंगे। सबसे पहले cake पर बॉर्डर बनाएंगे साइड से पूरा नीचे की तरफ।
इस तरीके से फूल को बनाते जाएंगे, फटाफट थोड़ा हल्का सा प्रेस करेंगे, छोड़ देंगे, हल्का सा प्रेस करेंगे, छोड़ देंगे। इस तरीके से बॉर्डर को बना देंगे। और जो बड़ा वाला nozzal लिया है स्टार nozzal, उसको भी पाइपिंग बैग में भर के इसमें क्रीम को भर लेंगे। क्रीम को भरने के बाद इस तरीके से बड़े-बड़े से स्टार्स से बनते हैं। आपकी अपनी डिज़ाइन, आपको किस तरीके की डिज़ाइन बनानी है वो बना सकते हैं। ये मैं बिल्कुल सिंपल वाली डिज़ाइन बना रही हूँ, बिल्कुल बेसिक है, कोई भी इसको बना सकता है। अब इसके ऊपर मैं बटरफ्लाई लगा रही हूँ। ये खाने वाली होती है, शुगर से बनी हुई है। मार्केट में जो cake शॉप होती है ना, उन पे बहुत ही आसानी से मिल जाते हैं, जिस पे cake का सामान मिलता है। और ये गोल्डन बॉल्स हैं, इनको डाल रही हूँ, छोटे वाले और बड़े वाले। आप चाहे तो इसके ऊपर चॉकलेट के पीसेस लगा सकते हैं। बहुत सारी तरीके की जो पाँच पाँच रुपए वाली, दस दस रुपए वाली चॉकलेट्स आती हैं वो लगा सकते हैं, चॉकलेट बॉल्स लगा सकते हैं। तो ये देखिए cake की डिज़ाइन बन करके तैयार है। बहुत सारी डिज़ाइंस बन सकती हैं। और तीन से चार घंटे के लिए फ्रिज में रखने के बाद ही cake को कट करें। ये तीन चार घंटे हो चुके हैं फ्रिज में रखे हुए। अब cake को कट करेंगे, देखिए कितना सॉफ्ट है, बहुत ही Soft cake बना था और ये देखिए निकाल करके दिखाती हूँ, जो icing है बिल्कुल बराबर हुई है, चारों तरफ से बिल्कुल बराबर है, बीच में जो cake है बहुत ही spongy है। तो ये देखिए बहुत ही टेस्टी cake बन करके तैयार है। आपको ये recipe कैसी लगी कमेंट ज़रूर करें, आपके कमेंट का मुझे इंतज़ार रहता है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें वीडियो को अपनी फ्रेंड्स और फैमिली के साथ में।
बाय बाय, फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ।